ममता बेनर जी ने ये भी कह दिया कि प्रावन पतिष्टा कोई नेताओं का काम नहीं है ये तो पुरोहित और सादूओं का काम है हमारा काम तो विकास पर ध्यान देना है अच्छा यानि एक तरह से ममता बेनर जी ये कह रही है कि नरेंदर मोधी तो सिर्फ मंदिर में ही क्योंकि सच ये है कि जिस राम राज्जी के हम बात करते हैं कलपना करते हैं वो राम राज्जी क्या हो सकता है आग कोई प्रभु राम थोड़ी हो सकता है कोई प्रभु राम के जैसा काम थोड़ी कर सकता है लेकिन प्रभु राम जिस तरह से जो सबसे पिछड़ा तपका ह उसके लिए भी सोचते थे सब को इखटा करते थे अगर वही कहीं भी हो जाए तो वही दरसल रामराज्य है जहां सब को सम्मान मिले नारी को सम्मान मिले पिछड़ समाज को सम्मान मिले यही रामराज्य है और क्या है और यही काम नरेंदर मोदी ने किया है इसकी रिपोर्ट आई है सच यह है कि विपक्ष नरेंदर मोदी के खिलाफ जो भी महल बना ले राहूल गांदी ममता बिनर जी जो कह लें लेकिन सच यह है कि नरेंदर मोदी का द्यान सिर्फ राम मंदिन निर्मान पर नहीं बलकि राश्टर निर्मान पर भी है आज ही नीती आयोग की रिपोर से लेकर 2022-23 कितना साल हो गया नौ साल हो गया ना बॉस ये नौ साल में देश के अंदर नरेंदर मोदी ने क्या किया है 24 करोड 82 लाक लोग ये क्या हुआ है 24 करोड 82 लाक लोगों के साथ ये गरीबी रेखा से उपर आए ये 24 करोड लोग 24 करोड 82 लाक मतलब अगर मोटे तोर पर पकड़िएगा तो करीब 25 करोड लोग इस देश में बीते 9 साल में गरीबी रेखा से उपर उठें और इसको अगर आप हर साल में तोड़िएगा तो हर साल करीब करीब 2 करोड 75 लाक लोग और इसमें सबसे ज़्यादा संक्या कहा है आपको पता है सबसे ज़्यादा यूपी जहां पांच करोड़ चौरानवे लाख लोग गरीबी रेखा से बाहर आए पांच करोड़ चौरानवे लाख गरीबी रेखा से बाहर आए ये संक्या 25 करोड लोगों का गरीवी के फेर से बाहर आना कोई छोटी बात नहीं है बॉस 25 करोड तो कई देशों की जनसंख्या नहीं होती है जितने लोग इस वक जो है वो गरीवी रेखा से बाहर आएं बीते 9 साल तो और क्या बेतर होगा अगर आप गरीव के लिहास से सोचिए कि उसको उपर उठने का मौका मिल रहा है और ऐसे बड़े काम एक दिन या कुछ महीने में नहीं होते बलकि ये बड़े काम लगातार ग्राउंड पर चलते रहते तो ऐसा नहीं कि खाली नरेंद्र मोधी मंदिर बन वा रहे है मंदिर तब बन जाए और प्रभूश्री राम की क्रिपा तो तबी न बरसी जब ये 25 करोडों लोग गरीबी रेका से बार आए वही तो असली जो है राम राज्जी की अगर कोई कलपना हो सकती है यही ना है कि गरीब जो है वो उठे गरीबी घटने पर नीती आयो की नई रिपोर्ट के मताबिक भारत में मल्टी डाइमेंशनल पोवर्टी 17.89 प्रतीशत तक कम हुई साल 2013-14 में मल्टी डाइमेंशनल पोवर्टी 29 परसंट पे थी अब आप सोच रहे हों कि भाई यह मल्टी डाइमेंशनल पोवर्टी होती क्या है यह किस चुणिया का नाम है दरसल यह गरीबी को मापने का एक तरीका है जिसमें यह देखा जाता है कि किसी गरीब के पास हेल्थ, एजुकेशन और स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग की कितनी सुविदा है रिपोर्ट तैयार करते हुए यह भी देखा जाता कि गरीब बच्चों को कितना नुट्रिशन मिल रहा है स्कूलिंग कितनी हो रही है, गरीबों के पास कोकिंग फ्यूइल कितना उपलब्द है शौचाले है की नहीं है, पीने के पानी की सुविदा है की नहीं बिजली है की नहीं, मकान है की नहीं, संपत्ती है की नहीं, बैंक अकाउंट है की नहीं ऐसे 12 फैक्टर देखे जाते हैं और नरेंद्र मोधी सरकार का ये लक्ष है कि जो multi-dimensional गरीबी है उसको और घटाना है मनमोहन सरकार के 29% से घटा के 11% ले आए और वो मोधी कह रहे हैं नरेंद्र मोधी कि इसको घटा के 1% पे ले आएंगे नीती आयोक के मताबिक साल 2024 में ही multi-dimensional poverty का rate single digit में हो जाए और इस रिपोर्ट में ये भी दावा किया गया है कि बारत गरीबी को कम करने के अपने 2030 के लक्ष से बहुत आगे चल रहा है अभी नीती आयोक की रिपोर्ट में ये भी बताया गया कि नरेंदर मोदी के टाइम में गरीबी घटने की रफ्तार पहले के मुकाबले तेज रही रिपोर्ट कहती है कि 2015-16 से 2019 के बीच गरीबी घटने की सालाना रफ्तार 10.66 फीसद रही जबकि 2005 से लेकर 2015-16 के बीच जिसमें जादतर समय मनमोहन सिंग प्राइम मिनिस्टर थे गरीबी घटने की सालाना रफ्तार 7.69 परसंट यानि नरेंदर मोदी पीम बने तो गरीबी घटने की रफ्तार करीब करीब 3 परसंट और बढ़ दे नीती आयोक की रिपोर्ट में पीम मोदी ने अपनी खुशी और गरीबी को कम करने के अपने कमिटमेंट को फिर दोर आया पीम मोदी ने कहा कि ये नतीजे बहुत उत्साजनक है समावेशी विकास को आगे बढ़ाने और हमारी अर्थविवस्ता में परिवर्तनकारी बदलावों पर ध्यान देने की हमारी प्रतेबदता को दर्शाता है ये मोदी ने कहा कि उनकी सरकार चोतरफा विकास की दिशा में काम करती रहेगी और हर भारतिये के लिए समरिद भविश्य सुनिश्चित करेगी ये भी द्यान रखिए कि ये जो आखड़े हैं गरीबी घटी 25 करोड लोग गरीबी रेखा के उपर आए ये उस दोर में हुआ है जब रूस युक्रेन युद भी चला जब करोना जैसा संकट भी आया जब अर्थव्यवस्ता इसे जुप से नीचे चली गई जब कोई सरकार गरीबों के प्रती संबेदनसिल होती है जब कोई सरकार साप नियत से गरीबों की परेशानी दूर करने के लिए काम करती है तो उसके परणाम भी निकलते है नितियायोग ने कहा है कि हमारी सरकार के नव साल में देश में करीब परीब पचीश करोड लोग गरीबी से बाहर निकले हैं जिस देश में दसकों तक गरीबी हटाओं के नारे दिये जाते रहें उस देश में सिर्फ नव साल में करीब पचीश करोड लोगों का गरीबी से बाहर निकलना आईतिहासिक है देशी नहीं बलकि दुनिया में भारत की ग्रोथ स्टोरी का डंका बच रहा है उदर प्रभुराम का काम हो रहा है इदर भारत के लिए अच्छी ख़बर आईए भारत को लेकर वर्ल्ड एकॉनमिक फोरम के अध्याक्ष बोर्गे ब्रेंडे ने बड़ा दावा किया है भारत आने वाले समय में 10 ट्रिलियन डॉलर की अर्थविवस्ता बन सकता है ये वर्ल्ड बैंक कह रहा है और ये सब अगले 10 से 20 साल के अंदर हो सकता है मोधी सरकार भी यही कह रही है न कि 2027-28 तक 5 ट्रिलियन डॉलर की अर्थविवस्ता का लक्ष रखे हैं और 2047 तक हम 30 ट्रिलियन डॉलर की एकॉनमिक फोरम के रध्याक्ष बोर्गे ब्रेंडे ने कहा कि इस साल भारत की ग्रोथ रेट 8% रहने का नुमान बोर्गे ब्रेंडे ने कहा कि भारत अभी काफी आगे चल रहा है और इसमें उसकी डिजिटल एकॉनमी का बहुत एहम रोल है जिस डिजिटल इंडिया का मजाक उड़ाया गया अब वर्ल्ड बैंक कह रहा है कि उसी की बज़ह से भारत इतना तेजी से भाग रहा है वर्ल्ड एकॉनमीक फोरम माँ कीजिगा वर्ल्ड एकॉनमीक फोरम के अध्यक्ष कह रहा है डिजिटल एकॉनमी दोगनी तेजी से बढ़ रही है वर्ल्ड एकॉनमीक फोरम के अध्यक्ष ये भी मान रहे है कि भारत लगतार रिफॉर्म कर रहा है और नई दिल्ली यानि मोधी सरकार इसकी एहमियत को समझ रही है यानि दुनिया, World Economic Forum दुनिया कह रही है कि भारत और गती पकड़ने वाला है भारत की तेजी जो है आगे बढ़ने की तेजी और नजर आई नरेंदर मोधी की सरकार में भारत की एकॉनमी रॉकेट बनी हुई और इसी वज़र से भारत में बड़ी-बड़ी कमपनियां चलाने वाले अधिकारी भी देश की ग्रोथ स्टोरी को लेकर काफी पॉजिटिव है एक सर्वे में 86% भारतिये CEO ने माना कि अगले एक साल में भारत की अर्थविवस्ता और बेहतर हो PWC's Annual Global CEO सर्वे के मताबिक सर्वे में 62% भारतिये CEO को लगता है कि अगले एक साल में अपनी कमपनी की ग्रोथ को लेकर वो एकदम निश्चिंत है कि बहुत अभी तो हमको आगे ही जाना है 70% भारतिये CEO को लगता है कि अगले तीन साल में अपनी कमपनी के रिविनी ग्रोथ को लेकर वो आत्मे विश्वास बत से भरे हुए